हेलो फ्रेंड्स, तो आज अपन डिस्कस करेंगे फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक Sterilization. देखिए, दो इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है जिनको अपन पहले पढ़ेंगे। फर्स्ट वन इज डिसइंफेक्शन और दूसरी है Sterilization। ठीक है, दोनों में अपने को कंफ्यूजन होता है बहुत बार। तो देखिए, डिसइंफेक्शन का मतलब होता है a process that eliminate many और ऑल पैथोजेनिक माइक्रोब्स, यानी कि यदि अपन माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉयड कर रहे हैं, खाली सिर्फ और सिर्फ माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉयड कर रहे हैं, एलिमिनेट कर रहे हैं, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, डिसइंफेक्शन बोलेंगे। लेकिन Sterilization देखिए क्या है, Sterilization है टोटल डिस्ट्रॉइंग और eliminating microbes including their spore, यानी कि माइक्रोब्स को तो डिस्ट्रॉयड कर ही रहे हैं, साथ ही साथ उनके जो स्पोर्स हैं, जो बीजाणु है, ठीक है, उनको भी क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, Sterilization बोलेंगे। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, spore, S P O R E, spore. Spore का ये माइक्रोबियल टर्म है, लेकिन इसको हिंदी में बोलते हैं बीजाणु। ठीक है, अब देखिए स्पोर बैक्टीरिया के अंदर या किसी भी माइक्रोब के अंदर, किसी भी माइक्रोब के अंदर एक ऐसी स्ट्रक्चर होती है जो कि उसका एक प्रकार से जीन होता है ये। ठीक है, ये जो स्पोर होता है ये आगे जा कर के जब भी अनफेवरेबल कंडीशन आती है तो पूरा का पूरा बैक्टीरिया, मान लीजिए ये क्या है, एक बैक्टीरिया है, ठीक है, और इस बैक्टीरिया के अंदर ये क्या है, स्पोर है। ठीक है, तो ये स्पोर जो है ये वो पार्ट है इस बैक्टीरिया का जो यदि अनफेवरेबल स्थिति में, अनफेवरेबल एनवायरनमेंट में यदि पूरा बैक्टीरिया भी खत्म हो जाएगा तो उस कंडीशन में ये जो स्पोर है ना, ये लास्ट तक जिंदा रहेगा, ये लाइव रहेगा। ठीक है, और आगे जाकर के फर्दर ये वापस क्या बन जाएगा, बैक्टीरिया बन जाएगा, वापस माइक्रोब बन जाएगा। ठीक है, ग्रो करके। तो इसलिए जो स्पोर जो होता है, this is the most lethal part of any microbe, any micro organism. ठीक है, तो ये जो स्पोर है ना, इस स्पोर तक को डेड कर देता है कौन, Sterilization. ठीक है, तो ऐसी टेक्निक जिसमें माइक्रोब प्लस जो स्पोर्स हैं उनको क्या कर दिया जाता है, किल कर दिया जाता है, उसको तो बोलेंगे Sterilization। और ऐसी टेक्निक जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ माइक्रोब्स को भी, और वो भी सारे नहीं, कुछ माइक्रोब्स को ही क्या किया जाता है, डिस्ट्रॉयड किया जाता है, तो उसको अपन बोलेंगे डिसइंफेक्शन। सिर्फ और सिर्फ इतना ही डिफरेंस है दोनों में। ठीक है, चलिए अलग-अलग बुक्स में आपको अलग-अलग मिलेगा, लेकिन मैंने मोस्ट ऑफ जितनी भी microbiology की बुक्स हैं उनमें ये दो ही डेफिनेशन देखी है। चलिए आगे चलती हैं। अपन पढ़ रहे थे Sterilization, इसके मेथड्स इंपॉर्टेंट है, एक एक सिंगल क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है जो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो Sterilization के तीन तरीके होते हैं जनरली। ये देखिए Sterilization, आराम से साथ ही साथ नोट, नोट्स भी बना लेना, कुछ एक shorts फॉर्म में लिखता हूँ लेकिन मैं बोल देता हूँ उनको पूरा, ठीक है, तो उनको आप अच्छे तरीके से लिख भी लेना। तो देखिए Sterilization के तीन तरीके होते हैं। नंबर वन नेचुरल Sterilization, नंबर दो फिजिकल Sterilization और नंबर तीन केमिकल Sterilization। ठीक है, सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं नेचुरल Sterilization, यानी कि प्राकृतिक तरीकों से माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉयड करना। मैं आपको एग्जांपल भी बताऊंगा, घरेलू एग्जांपल्स। तो देखिए नेचुरल Sterilization में क्या आता है, नेचुरल Sterilization में आता है सनलाइट। क्या आता है? सनलाइट। सनलाइट में क्या होती है? यूवी अल्ट्रा वायलेट रेज होती हैं, किरणें होती है, पराबैंगनी जो किरणें होती हैं ये क्या करती है? माइक्रोब्स को किल कर देती है। फॉर एग्जांपल सर्दियाँ जाने के बाद में जैसे ही अपनी रजाइयाँ हैं, कंबल अपन धूप में रखते हैं, ठीक है, बच्चों के जो छोटे छोटे जो दरिया वगैरह होती है जिनके बच्चों के नीचे लगाते हैं घरों में, ठीक है, सूसू कर देते हैं, तो उनको अपन क्या करते हैं, धूप में लगा रखते हैं ताकि जो माइक्रोब्स है वो किल हो जाए, ठीक है। तो ये तो तरीका हो गया नेचुरल Sterilization का, ठीक है। दूसरा तरीका, सेकंड मेथड है फिजिकल मेथड। फिजिकल मेथड में तीन तरीके आते हैं, तीन टाइप्स है इसके, एक तो हीट, दूसरा फिल्ट्रेशन और तीसरा रेडिएशन, ठीक है। ये अपन आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे, एक बार आप इतना ही देख लो। और थर्ड वन है केमिकल Sterilization, तीसरा है केमिकल Sterilization। तो देखिए केमिकल Sterilization अपन यहीं कंप्लीट कर लेते हैं। केमिकल Sterilization में फर्स्ट वन है एल्कोहल। फर्स्ट क्या है? एल्कोहल। एल्कोहल एग्जाम्पल की बात करें तो एथिल एल्कोहल जो है, एथाइल एल्कोहल बोलते हैं इसको, एथिल एल्कोहल भी बोलते थे, अपना अपना प्रोनाउंसिएशन है जैसे भी आप बोलो। तो एथाइल एल्कोहल जो है, जो कि स्पिरिट में होता है, ये क्या करता है, माइक्रोब्स को किल करने के काम, काम में लेते हैं अपन, ठीक है, स्पिरिट हॉस्पिटल में काम में लेते हैं अपन आमतौर पे। सेकंड एल्डिहाइड, एल्डिहाइड दूसरा केमिकल क्या है, एल्डिहाइड। एल्डिहाइड के भी दो प्रकार है, एक है फॉर्मेल्डिहाइड और दूसरा है ग्लूटरएल्डिहाइड, ठीक है। एकदम अच्छे से स्पेलिंग देख करके लिख लेना। फॉर्मेल्डिहाइड का यूज कहाँ किया जाता है, ओटी में, ओटी को फ्यूमिगेट करने के लिए। ओटी के अंदर क्या किया जाता है, इसका धुआं कर दिया जाता है, फ्यूमिगेट करने के, फ्यूमिगेशन का मतलब धुआं, ठीक है। तो एग्जाम पे, एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि ओटी जो है, ऑपरेशन थिएटर जो है, उसको फ्यूमिगेट करने के लिए कौन सा तरीका काम में लिया जाता है, तो फॉर्मेल्डिहाइड जो है ये काम में लिया जाता है, केमिकल है एक प्रकार का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करें जो ग्लूटरएल्डिहाइड है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ग्लूटरएल्डिहाइड जो है, यहाँ से एग्जामिनेशन में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन सा? ग्लूटरएल्डिहाइड, दूसरा केमिकल ये वाला। तो ग्लूटरएल्डिहाइड जो है इसका दो परसेंट कंसंट्रेशन काम में लिया जाता है। एक तो ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि इसका कितना, दो परसेंट, पाँच परसेंट, तीन परसेंट, तो दो परसेंट ग्लूटरएल्डिहाइड काम में लिया जाता है, ठीक है। मोस्टली दो परसेंट काम में लिया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ क्या इससे कौन से आइटम्स जो हैं वो Sterilization किए जाते हैं, तो जितने भी आइटम्स के पीछे नाम स्कोपी दिया हुआ था ना, स्कोपी लाइक ब्रोंकोस्कोपी, एंडोस्कोपी, कोलोनोस्कोपी, ठीक है, जितने भी स्कोपी लाइक आइटम्स हैं ना, जितने भी जिनके पीछे स्कोपी जुड़ा होता है, तो उन सारे के सारे आइटम्स को क्या किया जाता है, किससे Sterilization किया जाता है, ग्लूटरएल्डिहाइड के सॉल्यूशन से Sterilization किया जाता है। इसका सॉल्यूशन होता है जिसके अंदर ये डाल देते हैं, ठीक है। चलिए दो चीज़ें पढ़ी अपन ने, कौन कौन सी पढ़ी? फर्स्ट वन केमिकल पढ़ रहे थे अपन, केमिकल में एल्कोहल पढ़ लिया, एल्डिहाइड पढ़ लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं तीसरा जो केमिकल है उसकी बात कर लेते हैं अपन। तीसरा केमिकल है सोडियम हाइपोक्लोराइड, ब्लीचिंग सॉल्यूशन भी बोलते हैं इसको, ठीक है, ध्यान में रखना है। केमिकल है, स्ट्रॉन्ग पावरफुल केमिकल है। किसमें काम में लेते हैं? एचआईवी का कोई सरफेस है उसको क्लीन करने के लिए, या ब्लड स्पिलेज को क्लियर करने के लिए, क्लीन करने के लिए सोडियम हाइपोक्लोराइड या ब्लीचिंग जो होता है ना, ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं अपन, ठीक है, ब्लीचिंग काम में लेते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट और लास्ट बचता है फिनॉल। फिनॉल भी किस में काम में लिया जाता है? क्लीन करने के लिए स्टेरिलाइजेशन में काम में लिया जाता है। तो ये सारे के सारे अपन ने किस में पढ़ लिए? केमिकल में पढ़ लिए। तो अपन ने मोटा मोटी नेचुरल स्टेरिलाइजेशन पढ़ लिया, अपन ने मोटा मोटी केमिकल स्टेरिलाइजेशन पढ़ लिया। अब अपन बात करेंगे फिजिकल स्टेरिलाइजेशन, जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से ज़्यादा बनती है, ठीक है। तो ये मैंने ले लिया यहाँ पे अपना जो दूसरा तरीका है फिजिकल मेथड ऑफ स्टेरिलाइजेशन, ठीक है। तो देखिए फिजिकल मेथड ऑफ स्टेरिलाइजेशन में स्पेशली हीट आती है, ठीक है। हीट के द्वारा देखिए वापस मैं दिखा दूं आपको, फिजिकल मेथड ऑफ स्टेरिलाइजेशन में एक होता है हीट, दूसरा प्रकार है फिल्ट्रेशन और तीसरा है रेडिएशन। तो रेडिएशन में तो जितने भी गामा रेज हैं, ठीक है, गामा रेज, ये रेज कर, क्या की जाती है, ऑब्जेक्ट पर सीधी डाल कर, किसी वस्तु पर सीधी डाल करके उसको, उसके जो माइक्रोब्स हैं उनको किल कर दिया जाता है। फिल्ट्रेशन के अंदर क्या किया जाता है, फिल्ट्रेशन लाइक वाटर फिल्ट्रेशन है, ठीक है। तो फिल्ट्रेशन के अलग अलग वाटर फिल्ट्रेशन के मेथड होते हैं, जिनके अंदर माइक्रोब जो है वो पानी को अलग अलग स्तर से निकाल करके पानी को डिसइनफेक्ट, प्योर बनाया जाता है, ठीक है। तो ये उसमें आ जाता है। अब मैं बात कर रहा हूँ जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम यानी कि 90% MCQ यहाँ से ही बनेंगे, that is physical method of sterilization, जिसके अपन, जिसके अंदर अपन बात करेंगे हीट, ठीक है। तो हीट जो है, हीट दो प्रकार की होती है स्टेरिलाइजेशन में, एक ड्राई हीट और दूसरी मॉइस्ट हीट। तो पहले अपन बात कर लेते हैं ड्राई हीट की, ठीक है। तो ये लीजिए, ड्राई हीट को मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। ड्राई हीट जो है इसके अंदर, ड्राई हीट के अंदर फर्स्ट जो टाइप है इसका ड्राई हीट का, that is red heat. Red heat यानी कि रक्त तप्त, यानी किसी ऑब्जेक्ट को जब तक वो लाल हो जाए, ये स्पेशली किसके लिए काम में लिया जाता है, मेटल्स के लिए काम में लिया जाता है। अब एक बात बताओ, कोई स्कोपी लाइक आइटम्स है, लाइक ब्रोंकोस्कोपी है, लाइक स्टेथोस्कोपी मान लो, ठीक है, तो उसको इस आइटम, इस मेथड से अपन स्टेरिलाइजेशन करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इस, इसमें ऑब्जेक्ट को रक्त तप्त किया जाता है, एकदम खून की तरह लाल कर दिया जाता है, ठीक है। तो वो तो मेटल को ही कर सकते हैं अपन, ठीक है। स्कोपी लाइक आइटम है तो वो तो जल जाएगा, डिस्ट्रॉयड हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ये वाला जो रेड हीट वाला स्टेरिलाइजेशन का मेथड है, ये जनरली मेटल्स के लिए काम में लिया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें क्या किया जाता है, like inoculation of wires, inoculation wire, जितने भी वायर्स हैं, जितने भी मेटल्स वायर हैं, उनको क्या किया जाता है, रक्त तप्त करके, इतना गर्म करके उनके जो माइक्रोब्स हैं उनको डिस्ट्रॉय किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट फ्लेमिंग। फ्लेमिंग भी एक मेथड है स्टेरिलाइजेशन का, जिसके अंदर क्या किया जाता है, जितने जो भी ऑब्जेक्ट है उनको फ्लेम जो होती है ना, आग, ठीक है, उसके ऊपर से उनको क्या किया जाता है, गुजारा जाता है। और उन मेटल्स को क्या, ये भी मेटल्स में ही काम में लिया जाता है, उनको क्या किया जाता है, फ्री फ्रॉम माइक्रोब्स बनाया जाता है, ठीक है। चलिए थर्ड वन है, तीसरा तरीका है हॉट एयर ओवन, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। हॉट एयर ओवन में क्या किया जाता है, एक ओवन होता है, जिस ओवन के अंदर इस प्रकार से, इस ओवन के अंदर क्या किया जाता है, 160 डिग्री का इसमें क्या रहता है, डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर रहता है और 60 मिनट तक ऑब्जेक्ट को इसके अंदर छोड़ दिया जाता है, ठीक है। 160 डिग्री सेल्सियस क्या रहता है टेम्परेचर, और 60 मिनट तक के लिए क्या करता है ये, अ, किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी, अ, चीज़ को ये क्या करता है, Sterilization करने के काम आता है। हॉट एयर ओवन इंपॉर्टेंट है, ये दोनों टेम्परेचर और इसके अंदर टाइम इंपॉर्टेंट है। और fourth one is, fourth one is incineration. Incineration में क्या किया जाता है, टेम्परेचर हाई टेम्परेचर होता है, 870 से 1200 डिग्री सेल्सियस या फिर 1400 से 2200 फ़ारेनहाइट, ठीक है, एक ही बात है दोनों। तो ये टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है, इतने हाई टेम्परेचर के अंदर ये किस में काम में लिया जाता है, ये जो जितने भी माइक्रोब्स, माइक्रोब्स के जो ऑब्जेक्ट हैं, जितने भी, अ, जो वेस्ट हैं, एक्सक्रेटा है, उनको डिस्ट्रॉयड खत्म करने के लिए ये काम में लिया जाता है, ठीक है। तो ये अपन ने किसमें पढ़ा, ये चार तरीके किसमें, चार टाइप्स किसके हैं, ड्राई हीट के, ठीक है। हीट के अंदर दो तरीके हैं, एक ड्राई हीट <clears throat> और दूसरा मॉइस्ट हीट। तो ड्राई हीट अपन ने क्लियर पढ़ लिया अच्छे से। अब अपन बात करते हैं मॉइस्ट हीट। चलिए, मॉइस्ट हीट जो है, इस मॉइस्ट हीट के अंदर तीन प्रकार के टेम्परेचर काम में लिया जाता है, ठीक है। कौन कौन से, less than 100 degree Celsius, 800 and more than 100 degree Celsius, ठीक है। तो देखिए, फर्स्ट अपन सबसे पहले अपन बात करेंगे लेस देन 100 डिग्री सेल्सियस। तो लेस देन 100 यानी 100 डिग्री टेम्परेचर से कम जो डिग्री सेल्सियस है, उसमें सबसे पहला प्रकार है पाश्चुराइजेशन ऑफ मिल्क। इंपॉर्टेंट है ये ध्यान में रखना, यानी कि 80, मोस्टली 80 डिग्री सेल्सियस, 62, 62 ये ध्यान में लिख लेना ये, ठीक है। 60 टू 80 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दिया जाता है किसको, मिल्क को। मिल्क को क्या करने के लिए, पाश्चुराइज करने के लिए, उसको फ्री फ्रॉम माइक्रोब्स बनाने के लिए। क्यों? क्योंकि मिल्क के अंदर या मिल्क लाइक जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनमें बैक्टीरियल ग्रोथ होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, इसलिए मिल्क को क्या किया जाता है, पाश्चुराइजेशन किया जाता है। घर में अपन दूध को बॉयल करते हैं ना लाते, दैट इज़ द पाश्चुराइजेशन, ठीक है। उसमें और ये डिफरेंस इतना है कि इसको लंबे टाइम के लिए किया जाता है, ठीक है। तो पाश्चुराइजेशन एक तरीका। दूसरा इसमें मेथड है, लेस देन 100 की बात कर रहे हैं अपन। दूसरा है इंस्पिसेशन। इंस्पिसेशन क्या, क्या, क्या होता है इसके अंदर, इसके अंदर टेम्परेचर जो है वो 80 डिग्री सेल्सियस, इंस्पिसेशन में जो टेम्परेचर है वो 80 डिग्री सेल्सियस रखा जाता है, और कितने टाइम के लिए, 30 मिनट्स के लिए, 30 मिनट के लिए, ठीक है। तो ये तो एक तो टेम्परेचर ध्यान में रखना है। और इंस्पिसेशन का जो मेथड है ये किसके लिए काम में लिया जाता है, एग एंड सीरम मीडिया जो है, जो माइक्रोबियल, अ, जो लेबोरेटरीज हैं उनके अंदर काम में लिया जाता है, एग एंड सीरम मीडिया को फ्री फ्रॉम माइक्रोब करने के लिए, बनाने के लिए, ठीक है। तो ये अपने दोनों पढ़ लिए अच्छे से। चलिए <clears throat> ये था लेस देन 100। अब अपन बात करेंगे 800। 800 डिग्री पे सबसे पहला मेथड है बॉइलिंग।
ठीक है, बॉइलिंग में क्या किया जाता है, 100 डिग्री के टेम्परेचर पर जो लिक्विड है उसको बॉईल करके फ्री फ्रॉम माइक्रोब बनाया जाता है। नेक्स्ट, टिंडलाइजेशन एक ऐसा तरीका है जिसमें 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रखा जाता है फॉर 20 मिनट्स, 20 मिनट के लिए, और कितने दिनों तक, कंटिन्यूसली 3 दिन तक। 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कितने टाइम के लिए, 20 मिनट के लिए, एक बार में 20 मिनट, और कितने दिन तक, 3 दिन तक, 3 दिन तक। ठीक है, प्रत्येक इंटरवल पर, हर थोड़े थोड़े इंटरवल पर, प्रत्येक दिन, माने कि एक दिन ये डे फर्स्ट है, ये सेकंड, ये थर्ड, प्रत्येक तीनों दिन क्या किया जाता है, 100 ही तो डिग्री टेम्परेचर रखा जाता है और 20 मिनट के लिए एट अ टाइम 20 मिनट के लिए क्या किया जाता है, ये जो टेम्परेचर है 100 डिग्री का, ये मेंटेन रखा जाता है। किसके लिए काम में लेते हैं अपन, कल्चर मीडिया को, जितने भी कल्चर मीडिया है उन कल्चर मीडिया को फ्री फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिज्म बनाने के लिए टिंडलाइजेशन मेथड काम में लिया जाता है। ठीक है, आ गया समझ में। तो अपन ने दो पढ़ लिए, लेस देन 100 पढ़ लिया अपन ने, अपन ने 800 पढ़ लिया। अब अपन बात करेंगे मोर देन 100 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 100 से ज़्यादा टेम्परेचर रहेगा। ठीक है, तो मोर देन 100 डिग्री सेल्सियस का जो टेम्परेचर है इसके अंदर सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, यहाँ पे लिख लेना ऑटोक्लेव। क्या लिखेंगे यहाँ पे, इसका एग्जाम्पल क्या है, ऑटोक्लेव, ऑटोक्लेव। ठीक है, ऑटोक्लेव जो है इस मेथड का सबसे पहले डिस्कवरी किसने किया, चार्ल चैम्बरलेन ने। ठीक है, एक तो ये एग्जाम में क्वेश्चन यही आया हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं ऑटोक्लेव में। सिंपल सी मैं आपको चीज़ बता देता हूँ, 121 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर काम में लिया जाता है और 15 मिनट के लिए काम में लिया जाता है और 15 ही एल बी एस यानी 15 पौंड, ठीक है, 15 एल बी एस जो है ये प्रेशर रहता है, ये अपने को ध्यान में रखना है। ऑटोक्लेव में वापस रिपीट कर देता हूँ, ऑटोक्लेव में एक ऐसा डिवाइस है, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर क्या किए जाते हैं, आइटम्स रखे जाते हैं Sterilization करने के लिए। तो इसके अंदर टेम्परेचर कितना रहेगा, 121 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, कितने टाइम के लिए, 15 मिनट के लिए, और 15 ही इसमें पौंड क्या रहेगा, एल बी एस प्रेशर रहेगा। ठीक है, ये अपने को ध्यान में रखना है। अब देखिए कई बार क्वेश्चन बनता है, मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ, ये तो है अपना बेसिक। अब कई बार क्वेश्चन क्या बनेगा, अब मान लीजिए टेम्परेचर यदि बढ़ा दिया, टेम्परेचर 121 की जगह 126 कर दिया टेम्परेचर, ठीक है, तो टाइम क्या करेंगे, टाइम को घटा देंगे, टाइम 12 मिनट कर देंगे। समझ में आई बात? टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो टेम्परेचर बढ़ गया, अब टाइम को थोड़ा कम कर देंगे क्योंकि कम टाइम में ही अब काम हो जाएगा अपना, ठीक है। और क्या करेंगे, प्रेशर जो है इस प्रेशर को भी घटा देंगे, ठीक है, 15 की जगह 12 कर देंगे। एक बात ये। दूसरी बात कि मान लीजिए कि टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर अपन ने क्या कर दिया, घटा दिया, 110 डिग्री सेल्सियस ही है, तो अब, अब क्या करेंगे, टाइम का टाइम, टाइम के साथ अपन क्या करेंगे, टाइम को थोड़ा बढ़ा देंगे क्योंकि टेम्परेचर घट गया, कम टाइम, कम टेम्परेचर हो गया, तो टाइम को अपन क्या करेंगे, थोड़ा सा बढ़ा देंगे, 15 की जगह अपन क्या करेंगे, 20 मिनट कर देंगे, सिंपल सी बात है। और प्रेशर भी अपन क्या करेंगे, बढ़ा देंगे, 20 एल बी एस कर देंगे, ठीक है। तो ये अपने को थोड़ा सा दिमाग से समझना है ये चीज़ें, ये रट, रटनी नहीं होती ये सब चीज़ें कि अपन रट लें आगे डाटा, ये पाँच सात तरीके के क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से कि टेम्परेचर यदि इतना कर दिया तो प्रेशर कितना रहेगा, ठीक है, इस हिसाब से।
तो ये रटना नहीं होता है, थोड़ा सा मैंने कॉन्सेप्ट बताया उस हिसाब से समझना, ठीक है। वीडियो वापस पीछे करके वापस देख लेना। अब देखिए ये हो गया ऑटोक्लेव। एक चीज़ जो बाकी रह गई मैं आपको बता दूं, जो लेस देन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जो अपने पाश्चराइजेशन ऑफ मिल्क पढ़ा, इंस्पिसेशन पढ़ा, और तीसरा एक तरीका और रह गया वैक्सीन बाथ। वैक्सीन बाथ में जो वैक्सीन्स होती है उनको क्या किया जाता है, स्टेरिलाइजेशन करने के लिए या जो वैक्सीन बाथ है ये काम में लिया जाता है, जिसके अंदर साठ डिग्री का टेम्परेचर लिया जाता है, डिग्री सेल्सियस फॉर साठ मिनट। ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में। यूज़ किस में किया जाता है, वैक्सीन्स को स्टेरिलाइजेशन करने के लिए। तो देखिए ये कंप्लीट फोटो आप अच्छे तरीके से इसको ले लीजिए आप, ठीक है ना। ये आ, शायद आपको दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा होगा। ये कंप्लीट फिजिकल जो मेथड है स्टेरिलाइजेशन का, थोड़ी इसकी क्वालिटी हाई करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, पूरा एक साथ पिक्चर आ जाएगी इसकी, ठीक है। और इससे पहले वाला जो इमेज है उसकी भी मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूँ, ये रही। ये कंप्लीट आप इसके स्क्रीनशॉट लेकर के हाई डेफिनेशन में, एच डी क्वालिटी में, और इसको आराम से एज it ऐसे कैसे लिख लेना। धन्यवाद।